मैं उसाज और आप देख रहें CP training channel आज सिखेंगे कि desktop का बैग्रॉंड कैसे change करते हैं चलो start करते हैं personalize desktop बैग्रॉंड और यहां से आप जो भी चूज करना चाहते हैं यहां से चूज कर सकते हैं ठीक है डेक्स्ट बैग्रॉंड के अंदर आप जो भी रखना चाहते हैं यहां से रख सकते हैं then select all सभी हमको चाहिए तो हम यहां select all करेंगे और यहां से timing set कर देंगे यह चेंज होता रहेगा आपका 10 सेकेंड के बाद और यहां से सफल कर देंगे जिससे होगा कि automatically 10 सेकेंड के बाद slide होगा ठीक है चेंज होगा देन उसके बाद फिल फिट स्टेच टाइल सेंटर अब जो भी रखना चाहते हैं यहां से चूज कर सकते हैं फिल में आपका पूरा फिल हो जाएगा फिट में आपका इस तरह से सो करेगा और फिर आपका स्टेच में थोड़ा से स्टेच हो जाता है ठीक है और देन आपका यह दो option है जो हम अभी बताते हैं टेक्स्टॉप में आते हैं और यहां से यह एक लोगो है जिसे हम रखते हैं ठीक है यह अभी स्टेच में टाइल करते हैं यह छोटा जोटा बहुत सारा आ गया देन उसके बाद सेंटर सेंटर में अगर रखते हैं तो यह पूरा सेंटर में दिखेगा लोगो तो इस तरह से हम सेट कर सकते हैं ठीक है टाइल तभी आपका दिखेगा जब इमेज का साइज छोटा हो ठीक है इसके बाद और भी पहुत सारा options है solid color आप यहां से यूज़ कर सकते हैं बैगर बैगरांड में रखना है यहां से रख सकते हैं आपको जो भी पसंद है और आप यहां से इडिट भी कर सकते हैं कलर आपको जो भी कलर पसंद है यहां से जिस तरह का यहां से इडिट कर सकते हैं टेक है जो कलर आपको चाहिए यहां से चूस कर सकते हैं और भी बहुत सारा ह यहां से आप यूज कर सकते हैं जो भी आप पिक्चर बैगरांड टेक हैं आप यहां से यूज कर सकते हैं तेन उसके बाद ब्राउज भी कर सकते आप अगर अपने किसी ड्राइब से फोटो यूज करना चाहते हैं ठीक है ब्राउज करके आप कप्यूटर के अंदर आके जिसके अंदर भी फोटो आप रखें ठीक है वहां से आप यूज कर सकते हैं ठीक है कि अ जैसे हार्डवेर का इमेज है यह चेंज होता रहेगा अगर हम इसे फिल कर दते हैं तो आप जो भी इमेज रखना चाहते हैं आप यहां से रख सकते हैं तो हम कोई एक इमेज सेलेक्ट कर लेते हैं ठीक है देन सेव यह था किस तरह से बैग्राउंड को हम चेंज कर सकते हैं थैंक्स फॉर वॉचिंग